नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Explore YRS पर। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं मध्य प्रदेश के जिले भिंड के बारे में। भिंड जिला अपनी बीहड़ उपजाऊ भूमि और घने वनों के लिए जाना जाता है। कहा जाता है कि इस जिले का नाम भिंडी ऋषि के नाम पर रखा गया है। भिंड जिले में आपको कई ऐतिहासिक स्मारक और मंदिर भी देखने को मिलेंगे। वहीं ये जिला आगरा, इटावा, झांसी, ग्वालियर और मुरैना जिले से चारों तरफ से घिरा हुआ है। यहाँ के लोगों का कहना है कि भिंड जिला नवंबर 1956 में मध्य प्रदेश का हिस्सा बना था, जिसे पुराने समय में बधवार के नाम से पुकारा जाता था। अब अगर बात करें जिले की जनसंख्या की, तो 2011 की जनगणना के अनुसार भिंड में 17,03,562 की आबादी रहती है। वहीं ये जिला 4,459 वर्ग किलोमीटर के विस्तृत भूभाग पर फैला हुआ है। इस जिले का जनसंख्या घनत्व 382 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। भिंड जिले में लोगों द्वारा बोलचाल के लिए सबसे ज्यादा हिंदी, वहीं दूसरे नंबर पर यहाँ की बोली बुंदेली और ब्रज भाषा बोली जाती है। साथ ही बात करें एजुकेशन की, तो भिंड जिले में 75% आबादी पढ़ी लिखी है। इस जिले को भारत के सबसे साक्षर जिलों में गिना जाता है। भिंड जिले में लगभग 447 ग्राम पंचायतें हैं, जिनका लगातार विकास होता जा रहा है। वहीं ये जिला 8 तहसीलों अटेर, गोरमी, मेहगांव, गोहद, लहार, मिहोना और रोन में बटा हुआ है। वैसे तो भिंड में सब लोग आपसी भाईचारे के साथ रहते हैं, इसके बावजूद यहाँ सबसे ज़्यादा हिंदू धर्म और दूसरे नंबर पर मुस्लिम धर्म और तीसरे नंबर पर जैन धर्म के लोग पाए जाते हैं। अब अगर बात करें इस जिले के इकोनॉमिक सोर्सेज की, तो भिंड का व्यापार और खेती यहाँ के इकोनॉमिक सोर्सेज हैं। खेती को भिंड की रीढ़ की हड्डी कहा जाता है। यहाँ पर सरसों की खेती काफ़ी की जाती है, जो किसानों की अर्थव्यवस्था का आधार है। जिले में सरसों के तेल के कई मिल हैं और इस तेल को पूरे देश में बेचा जाता है। वहीं यहाँ पर सबसे ज़्यादा गेहूं और बाजरा की फसल उगाई जाती है। भिंड जिले के लोग भारतीय नौसेना में भी सेवा करते हैं। साथ ही ये जिला पर्यटन से भी अपनी अच्छी खासी आमदनी करता है, जिससे जिले की इकोनॉमी को बड़ा सहारा मिलता है। वहीं भिंड जिले के छोटे छोटे उद्योगों का भी यहाँ की इकोनॉमी में बहुत महत्वपूर्ण योगदान है। कहा जाता है कि भिंड में पधारने वाले लोग परा की गुजिया, मेहंदा का कलाकंद और द्वारिका के पेड़े का स्वाद लिए बिना स्वयं को नहीं रोक पाते। अब बात करें जिले के अट्रैक्शंस की, तो यहाँ सबसे ज़्यादा फेमस गौरी तालाब है। इस तालाब के आसपास कई मंदिर हैं जहां आप जा सकते हैं। गौरी तालाब के पास गौरी झील पार्क भी है, जहां आप अपना समय बिता सकते हैं। दूसरा फेमस प्लेस है यहाँ का रतनगढ़ माता मंदिर। ये माता मंदिर एक ऊंची पहाड़ी पर बना हुआ है। पहाड़ी के चारों ओर का नज़ारा बहुत ही सुंदर दिखाई देता है। नवरात्रि के दौरान यहाँ बहुत बड़ा मेला लगता है। यहाँ आने वाले भक्तों की सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। इसके अलावा यहाँ पर महामृत्युंजय जैन तीर्थ चंबल नदी के किनारे पर मौजूद है।
ये मंदिर बहुत ही खूबसूरती से बनाया गया है। ये मंदिर भिंड से इटावा के रास्ते में पड़ता है। वहीं इस जिले में चंबल का बीहड़, वनखंडेश्वर मंदिर, गोहद किला, श्री रावतपुरा धाम को देखने के लिए भी लाखों की संख्या में हर दिन भीड़ लगी रहती है। दोस्तों, किसी शहर और देश के विकास में इसका इंफ्रास्ट्रक्चर महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। अब बात करें भिंड जिले के बारे में तो ये जिला एयरपोर्ट, सड़क और रेल लाइन से अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है। इस जिले के सबसे पास में ग्वालियर हवाई अड्डा है, जो भिंड से 64 किलोमीटर की दूरी पर मौजूद है। यहाँ पहुंचकर आप भिंड के लिए बस या टैक्सी ले सकते हैं। ये एयरपोर्ट दिल्ली, कानपुर, इंदौर जैसे प्रमुख शहरों को भिंड से जोड़ता है। जिले की बसों का रखरखाव भी अच्छी तरह से किया जाता है। ये बस पूरे जिले और आसपास के इलाकों को अच्छी तरह कवर करती है। भिंड जिले की बेहतर कनेक्टिविटी से यहाँ का व्यापार और दूसरे जिलों शहरों से रिलेशन बहुत अच्छे होते जा रहे हैं। इस जिले के सड़कों पर आपको MP 31 number plate वाले वाहन दौड़ते मिल जाएंगे। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो इसको लाइक ज़रूर करें। ऐसे ही वीडियोस अपने शहर के बारे में चाहते हैं तो अपने शहर का नाम लिखकर कमेंट में ज़रूर बताएं। Thanks for watching. जुड़े रहिए Explore YRS के साथ।